नमस्ते विद्यार्थियों, JCERT के डीजी स्कूल में आपका स्वागत है। विद्यार्थियों, सामाजिक विज्ञान विषय के अंतर्गत हम आठवीं कक्षा के इतिहास विषय का अध्ययन कर रहे हैं और हमारे समक्ष है आपका चौथा अध्याय, जिसका नाम है उपनिवेशवाद और आदिवासी समाज। तो विद्यार्थियों, यह चौथा चैप्टर पेज संख्या चवालीस से शुरू है और छप्पन पे समाप्त है। अपेक्षाकृत ये छोटा चैप्टर है। तो चलिए हम इसकी शुरुआत करते हैं। विद्यार्थियों, आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, आपके पाठ का नाम है उपनिवेशवाद और आदिवासी समाज। इसको अंग्रेजी में हम लोग कहेंगे विद्यार्थियों, कॉलोनियलिज्म एंड ट्राइबल सोसाइटी। तो विद्यार्थियों, इस अध्याय में हम यह अध्ययन करेंगे कि पिछले 200 वर्षों के दौरान उपनिवेशवाद का आदिवासी समाज पर क्या प्रभाव पड़ा। तो विद्यार्थियों, सबसे पहले तो आपके मन में ये जानने की इच्छा होगी कि आदिवासी समाज, जिसको अंग्रेजी में हम ट्राइबल्स कहते हैं, ये कौन लोग हैं और वे दूसरों से कैसे थोड़ा अलग भी हैं। तो विद्यार्थियों, आप स्क्रीन पे देखिए, आदिवासी यानी कि ट्राइबल शब्द का प्रयोग किसी भौगोलिक क्षेत्र के उन निवासियों के लिए किया जाता है जिनका उस भौगोलिक क्षेत्र से ज्ञात इतिहास में सबसे पुराना संबंध रहा हो। विद्यार्थियों, हम जानते हैं कि हमारे झारखंड राज्य में कुल 24 ज़िले हैं और बहुत सारे ऐसे ज़िले हैं जहां आदिवासियों की जनसंख्या काफ़ी अधिक है और कोई ऐसा ज़िला नहीं है जहां आदिवासी आदिवासियों की जनसंख्या शून्य हो, यानी कि आदिवासी हर जगह है। तो वो वे लोग कैसे परंपरा और संस्कृति के मामले में दूसरे लोगों से थोड़ा अलग हैं और उनका जीवन यापन कैसे थोड़ा सा अलग है, उसको भी हम लोग इस अध्याय के अंतर्गत पढ़ने की कोशिश करेंगे। तो विद्यार्थियों, यहाँ आप देखिएगा, आदिवासी जो हैं पूरी दिन दुनिया में एक सरल समाज माना जाता है, जिसकी आजीविका ज़रूरत के हिसाब से चलती है, ना कि संग्रह के हिसाब से। आपने देखा होगा विद्यार्थियों कि जहाँ कहीं भी आदिवासी रहते हैं, बहुत बड़ा घर मकान नहीं होता है। जो भी घर मकान होता है उसमें जिन सामग्रियों का प्रयोग किया जाता है उसमें भी विलासिता कहीं नज़र नहीं आती। उनके पास लकड़ी जैसा भरपूर संसाधन उपलब्ध है जंगलों में, लेकिन लकड़ी का उपयोग वे इमारती लकड़ी के रूप में बिल्कुल नहीं करते हैं। जबकि दूसरे समाजों में आप देखिए कि इमारती लकड़ियों और फर्नीचर का कितना ज़्यादा उपयोग होता है। उसी प्रकार से विद्यार्थियों, हर क्षेत्र में आप ऐसा देख सकते हैं।
तो विद्यार्थियों, कई बार हम ये सोचते हैं कि आदिवासी समाज में खुशियाँ ही खुशियाँ हैं, क्योंकि जो तस्वीरें छन कर आती है उसमें हम देखते हैं कि किस तरह से आदिवासी समाज जो है अपने पर्व त्यौहार को मिलजुल कर मना रहे हैं। उनका जो पर्व त्यौहार होता है वो मैक्सिमम ऐसा है, अकेले मनाने जैसा कुछ नहीं है। जो भी पर्व त्यौहार वो लोग मनाते हैं सामूहिक रूप से मनाते हैं, मिलजुल कर मनाते हैं, है ना विद्यार्थियों? आपने ज़रूर देखा होगा अपने गांव, कस्बे, जहां भी आप नज़र उठाकर देखेंगे झारखंड में तो आपको ये दृश्य देखने को मिलेगा। विद्यार्थियों, आदिवासी समाज और संस्कृति के प्रति समाज का रवैया हमेशा यह ढूंढने में लगा रहता है कि आदिवासियों में अद्भुत और विलक्षण क्या है। यानी विद्यार्थियों, जब कभी कोई खोजी दृष्टि से आदिवासियों को देखता है तो ये देखने की कोशिश करता है कि उनमें अलग क्या है। बल्कि ये नहीं होना चाहिए विद्यार्थियों, होना ये चाहिए कि उनकी ज़रूरतें क्या हैं। वे मनुष्य हैं, उनकी आवश्यकताएं और हमारी आवश्यकताएं एक सी हैं, तो हमें ये देखना चाहिए कि उनकी ज़रूरतें कैसे पूरी हों, वो जो है समाज में कैसे जो है और ऊपर स्तर पे उठ सकें। तो इस ऐसा प्रयास होना चाहिए, ना कि हम ये देखें कि उनमें विलक्षण क्या है और अद्भुत क्या है। विद्यार्थियों, आप स्क्रीन पे आप देखते जाइए, ज़्यादातर मामलों में आम लोग सिर्फ इनके जीवन के व्यवहार और तमाशे के लायक चीज़ों की तलाश और मनोरंजन को ही सिर्फ सनसनीखेज बनाने का प्रयास करते हैं। हाँ, ये बिल्कुल सही बात है, क्योंकि हम लोग ऐसा देखते हैं कि जहाँ कहीं भी इनका फिल्मांकन भी होता है तो वो नाच गान और नृत्य ही दिखाया जाता है, जबकि इनके जीवन की जो इनका जो एक स्याह पक्ष है जिसमें कि ये मजबूरियों से अपना जीवन जी रहे होते हैं, तो वो चीज़ कहीं परिलक्षित नहीं होता, और होता भी है तो बहुत कम होता है। सुदूर जंगलों पहाड़ों में ये कैसे जी रहे हैं, कहाँ इनके साथ पानी की समस्या है, बिजली जैसी समस्या तो आज भी कई ऐसे गांव हैं जहाँ पे दूर दूर तक बिजली की समस्या बनी हुई रहती है। और कई ऐसे गांव हैं जहाँ के बच्चों ने शायद रेलगाड़ी भी नहीं देखा होगा कभी। कई ऐसे गांव हैं जहाँ पे बिजली बत्ती तक नहीं देखा होगा। कई ऐसे गांव हैं जहाँ स्मार्टफोन तक शायद नहीं होगा, है ना बच्चों? तो इसी तरह से आप देखते जाइए। लेकिन हम शिक्षकों और आज के जागरूक बच्चों, आप लोग जागरूक हो चुके हो, हर क्षेत्र में हमारे बच्चे जो विद्यालय जा रहे हैं, विद्यालय जो जाते हैं, उनमें जागरूकता आई है, इसलिए हम आपको जागरूक बच्चा कहते हैं। तो लेकिन हम शिक्षकों और आज के जागरूक बच्चों को यह भी देखना चाहिए कि इनकी ज़िंदगी हाड़ तोड़ मेहनत और कठिन परिस्थितियों का सामना करते हुए बीतती है। बिल्कुल बच्चों, जो काम हमारे लिए इतना आसान होता है, कोई छोटा सा सामान लाने के लिए हमें मुश्किल से आधा किलोमीटर चलना पड़ता है। बच्चों, ये बीस बीस किलोमीटर चलकर कोई अपना सामान बेचते हैं किसी गांव के या किसी कस्बे के छोटे मोटे हाट बाजार में, और तब वहाँ से वो अपने सामान लेकर के अपने घर तक आते हैं और उनके पास आय का कोई बहुत बड़ा साधन भी नहीं होता। विद्यार्थियों, आप देखते जाइए, पिछले सौ से भी अधिक वर्षों से आदिवासी अपने अस्तित्व की लड़ाई लड़ रहे हैं। विद्यार्थियों, ये क्या बात हुई? क्यों अस्तित्व की लड़ाई लड़ रहे हैं? हाँ, अस्तित्व की लड़ाई इसलिए लड़ रहे हैं विद्यार्थियों कि ये जो है, इनकी ज़मीन कहीं छीनी जा रही है, इनकी अस्मिता जो है वो प्रभावित हो रही है। कई कारणों से बच्चों इनका जो जीवन जो है काफ़ी दूभर हुआ है। तो कई क्षेत्रों में ये आगे भी बढ़े हैं, ऐसी बात नहीं है, लेकिन खास करके भूमि का जहाँ तक मामला है, बहुत सारी भूमि जो है इनकी छिन गई है कई कारणों से, उन पर हम चर्चा करेंगे। तो देखिए बच्चों, वे कारण जिसके चलते आदिवासी समाज को अपनी भूमि से बेदखल होना पड़ा है, तो वे कौन-कौन से कारण हैं जिनके चलते बेदखल होना पड़ा है? तो देखिए विद्यार्थियों, सबसे पहला कारण आप यहाँ देख सकते हैं कि अंग्रेजों द्वारा जो रिजर्व फॉरेस्ट की नीति जब लागू की गई, देखिए जल, जंगल और जमीन आदिवासियों का था, ठीक है, उस इसमें कोई किंतु परंतु नहीं है। जंगलों में वे निवास करते थे और जंगल के वे राजा नहीं कहेंगे, वे संरक्षक होते थे। जंगलों का वो दोहन नहीं करते थे, जंगलों को बर्बाद नहीं करते थे, बल्कि जंगलों को वो आबाद करते थे, है ना। लेकिन विद्यार्थियों क्या हुआ, अंग्रेजों द्वारा आरक्षित वन नीति के कारण जो है आदिवासियों को वन क्षेत्रों से उजड़ जाना पड़ा। दूसरा विद्यार्थियों, जो कुछ खास तरह के मनी लेंडर्स होते थे, जो साहूकार भी हम लोग कह सकते हैं, उनसे आदिवासियों को ज़रूरत के मुताबिक पैसा लेना पड़ता था और जब वो पैसा लेते थे तो कई बार वे पैसा नहीं लौटा पाते थे बच्चों, और उस स्थिति में उनको अपना ज़मीन जो है एक प्रकार से दे देना पड़ता था। तो जब नियम कानून उतना नहीं बना था हमारे देश में, उस समय ऐसा ज़्यादा हो रहा था। तो उस परिस्थिति में आदिवासियों की बहुत सारी भूमि जो है वो दूसरे लोगों को हस्तांतरित हो गई। और एक चीज़ है विद्यार्थियों कि बड़ी नदी घाटी परियोजनाएं, जिसको हम लोग बोलते हैं मेगा रिवर वैली प्रोजेक्ट्स के चलते भी पलायन हुआ है। आप झारखंड में भी देख सकते हैं, है ना, चाहे दामोदर घाटी परियोजना हो या आप बहुत सारी परियोजनाएं ऐसी हैं जिसमें आप देख सकते हैं। पूरे भारत में आप देखिए, मैक्सिमम ऐसा क्षेत्र है जिस जहाँ की आदिवासी प्रभावित हुए हैं, चाहे वो महानदी पर डैम हो या नर्मदा नदी पर डैम हो या कि मयूराक्षी नदी पर डैम हो, अधिकांश क्षेत्रों में विद्यार्थियों क्या हुआ है, आदिवासी ही अधिक से अधिक प्रभावित हुए हैं। और क्या है विद्यार्थियों, आज़ादी के पश्चात जो भीम काय उद्योग खुले, जिसको हम लोग कहते हैं कि आधुनिक भारत के मंदिर की भी हम लोग संज्ञा देते हैं, जैसे कि उड़ीसा में राउरकेला का स्टील प्लांट, झारखंड में रांची का HEC heavy engineering corporation, Bokaro steel plant, Bhilai steel plant. विद्यार्थियों आप समझते हैं कि वो बैरन लैंड नहीं था, वो ऐसा ज़मीन नहीं था कि जैसे वहाँ पे कोई नहीं रहता था, जमशेदपुर जैसा शहर। तो विद्यार्थियों क्या आज भी बहुत सारे कल कारखाने बन रहे हैं। आपने उड़ीसा में जो है कलिंगा नगर का नाम सुना होगा, कितना विवाद हुआ वहाँ पे, है ना। तो विद्यार्थियों इसमें क्या हो रहा है, इसमें यही हो रहा है कि आदिवासियों की बहुत सारी ज़मीन चली जा रही है और वो पलायन करने को मजबूर हो जाते हैं और फिर उनका जीवन जो है गहरे संकट में पड़ जाता है। तो यहाँ तक तो समझे होंगे विद्यार्थियों। अब चलिए हम लोग थोड़ा झारखंड के संदर्भ में हम लोग अध्ययन करते हैं और आगे हम लोग विद्यार्थियों इस चैप्टर में काफ़ी कुछ हम लोग पढ़ेंगे कि जैसे हम लोग जनजातीय समूह किस तरह से जीते थे ये भी हम लोग जान जानेंगे। जब अंग्रेज भारत में आए तो आदिवासी मुखियाओं का क्या हुआ, क्या-क्या सामाजिक परिवर्तन आए, ये सब भी हम लोग पढ़ेंगे। आगे चल कर के हम लोग बिरसा मुंडा का उलगुलान पढ़ेंगे, आदिवासियों के जो विद्रोह हुए हैं जैसे संताल विद्रोह वगैरह, है ना, खरवार विद्रोह, ये सब भी हम लोग आगे पढ़ेंगे इस चैप्टर में। लेकिन अभी हम लोग चलिए इस चैप्टर की शुरुआत करते हैं बिरसा मुंडा जी से, है ना। तो आप स्क्रीन पे देख सकते हैं विद्यार्थियों, झारखंड का आदिवासी समाज बिरसा मुंडा को भगवान की तरह याद करता है, बिल्कुल याद करता है। बिरसा मुंडा झारखंड के सर्वाधिक प्रसिद्ध आदिवासी क्रांतिकारी व्यक्तियों में से एक थे। बिरसा एक ऐसे धर्म का प्रचार करना चाहते थे जो निस्वार्थ सेवा, सादा जीवन एवं उच्च आचरण पर आश्रित था। विद्यार्थियों बिल्कुल सही, आप आगे देखते जाइए। वे जनजातियों के बीच से अंधविश्वासों यानी कि सुपरस्टिशंस का उन्मूलन करना चाहते थे, यानी जो भी अंधविश्वास की भावनाएं जो हैं आदिवासी समाज में उसको वो समाप्त करना चाहते थे। उनका सर्वोच्च धर्म परोपकार था। बिरसा के धर्म का संबंध उनकी अपनी जनता की मुक्ति से था। तो विद्यार्थियों यहाँ धर्म का मतलब आप ये नहीं समझिएगा कि जैसे वो जनरली कोई धर्म होता है कि वो सनातन धर्म की इस्लाम धर्म या ईसाई धर्म, ऐसे किसी धर्म की यहाँ बात नहीं है। ये बिरसा का धर्म का संबंध उनकी अपनी जनता की मुक्ति से था। विद्यार्थियों यहाँ पे आप एक तस्वीर देख सकते हैं, ये तस्वीर है सभा करते हुए बिरसा मुंडा जी की। तो एक बात मैं बता दूं विद्यार्थियों, बिरसा मुंडा का कुल जीवन 25 साल का था, ठीक है। मात्र 25 साल के जीवन में उन्होंने जो कुछ किया कि आज वे भगवान के सदृश पूजे जाते हैं, है ना। तो इनके साथ एक क्या घटना घटी थी वो मैं आपको बताता हूँ। ये आपके पाठ्य पुस्तक का ये विषय है। विद्यार्थियों, सन अठारह सौ पंचानवे, है ना, जन्म उनका 1875 में हुआ था और अठारह सौ पंचानवे जिस समय वो 20 साल के थे, है ना। तो सन अठारह सौ पंचानवे की घटना क्या हुई? सन अठारह सौ पंचानवे ईस्वी में जुलाई का महीना था। आप जानते हैं विद्यार्थियों, झारखंड में खूब बारिश होती है, है ना। और ख़ास करके हम जो बात कर रहे हैं वो खूंटी ज़िले की बात कर रहे हैं। खूंटी और पश्चिमी सिंहभूम का जो बॉर्डर इलाका है विद्यार्थियों, जब आप रांची से चक्रधरपुर या चाईबासा की दिशा में आप जाएंगे तो एक बहुत बड़ी घाटी मिलेगी जो झारखंड की सबसे बड़ी घाटी है, जिसको हम लोग टेबो घाटी कहते हैं, है ना विद्यार्थियों। उस क्षेत्र में जो है, आप बरसात के मौसम में जब आप जाएंगे तो देखेंगे कि बादल तैरते हुए रहते हैं, ठीक है। तो उसी क्षेत्र की मैं बात कर रहा हूँ, सन अठारह सौ पंचानवे ईस्वी, मतलब सोच लीजिए आज से मतलब डेढ़ सौ साल पहले, सवा सौ साल पहले की बात मैं बता रहा हूँ। उस समय तो और भी घनघोर जंगल था, है ना विद्यार्थियों। तो सन अठारह सौ पंचानवे ईस्वी में जुलाई का महीना था, बिरसा अपने दोस्तों के साथ जंगल में घूम रहे थे। तभी अचानक गरज के साथ बारिश भी शुरू हो गई। बारिश काफ़ी होती है झारखंड में। सभी बारिश से बचने के लिए इधर उधर दौड़ने लगे। तभी अचानक जोर की आवाज़ के साथ बिरसा के ऊपर बिजली गिर गई, लेकिन बिरसा को किसी तरह की क्षति नहीं हुई। लेकिन उनके शरीर का रंग परिवर्तित होकर रक्त की तरह, यानी कि खून की तरह लालिमा लिए हुए प्रतीत होने लगा। तब बिरसा को लगने लगा कि मेरे पास तो चमत्कारी शक्तियां आ गई हैं, मैं सभी जनजातियों की समस्याओं को दूर करने आया हूँ, ऐसा उनके मन में विचार आया। ठीक है विद्यार्थियों, आगे देखिए, इस नए धर्म के प्रचार का विचार बिरसा के मन में इसी घटना के फलस्वरूप उत्पन्न हुआ जब वे 20 बरस के थे। मैंने बताया विद्यार्थियों, उनका कुल जीवन 25 साल का ही है, है ना। बिरसा ने खुद यह ऐलान ऐलान कर दिया कि उसे भगवान ने लोगों की रक्षा और उनको दीकुओं की गुलामी से आज़ाद कराने के लिए भेजा है। विद्यार्थियों, एक बात याद रखिएगा, यहाँ एक शब्द आ रहा है दीकू। ये दीकू लोग कौन है विद्यार्थियों? आदिवासियों की भाषा में दीकू का माने मेहमान होता है और मेहमान की जो है आदिवासी समाज पूजा करते हैं। लेकिन इन्हीं मेहमानों ने आदिवासियों को आगे चल के बहुत लूटा विद्यार्थियों। तो नकारात्मक भावना के साथ ये दीकू शब्द का प्रयोग बाद में होने लगा। हालांकि शुरुआत में ऐसी बात नहीं थी, दीकू का मतलब मेहमान होता है, ठीक है।
सभी अपने आसपास आ रहे बदलाव और अंग्रेज शासन के कारण पैदा हो रही समस्याओं से बेचैन थे। उनकी परिचित जीवन पद्धति नष्ट होती दिखाई दे रही थी, आजीविका खतरे में थी और धर्म छिन्न भिन्न हो रहा था। विद्यार्थियों, धर्म कैसे छिन्न भिन्न हो रहा था? इसलिए कि उसी समय जो है कि अंग्रेजों के द्वारा और भी बहुत सारे दूसरे देशों, जर्मन मिशनरी है ना, स्पेनिश मिशनरी और पुर्तगीज मिशनरी, बहुत सारी मिशनरियाँ जो हैं वो भारत के अलग अलग क्षेत्रों में, झारखंड के भी कई क्षेत्रों में जो है वो आदिवासियों का एक प्रकार से धर्म परिवर्तन कर रही थी। तो कई बार देखिए धर्म परिवर्तन जो है एक्सेप्टेबल है भी और नहीं भी है। तो बिरसा ने उसका जो है एक प्रकार से अनुभव किया कि धर्म जो है छिन्न भिन्न हो रहा है। ठीक है विद्यार्थियों, आगे है जिन्हें दीकू कहा जा रहा था। अब बिरसा मुंडा जी कहते हैं कि जिन्हें दीकू कहा जा रहा था वे बाहरी लोग कौन थे, ये हम लोग अब अभी जानेंगे इस चैप्टर के अंतर्गत। हम लोग ये भी जानेंगे कि उन्होंने इलाके के लोगों को गुलाम कैसे बना लिया था, अंग्रेजों के राज में आदिवासियों के साथ क्या हो रहा था और आदिवासियों का जीवन किस तरह बदल रहा था। तो यहाँ कुछ प्रश्न देख रहे हैं विद्यार्थियों कि जिन्हें दीकू कहा जा रहा था वे बाहरी लोग कौन थे, है ना, वे कौन लोग थे? विद्यार्थियों, आपको बहुत ज़्यादा समझने की आवश्यकता नहीं है, आप भी झारखंड के समाज में रहते हैं और आदिवासी समाज में, समाज को तो आप समझ गए हैं कि यह काफ़ी सरल समाज है। उनकी भूमि को जिन लोगों ने भी छीन लिया है किसी भी रूप में, है ना, तो उनको वे नकारात्मक भाव से अब कहते हैं दिकू, लेकिन पहले दिकू शब्द का मतलब था मेहमान, है ना। तो वे बाहरी लोग, इस चैप्टर में हम लोग ये जानेंगे कि वे बाहरी लोग कौन थे जिनको आदिवासी दिकू कह रहे थे, उन्होंने इलाके के लोगों को गुलाम कैसे बना लिया था। आगे है विद्यार्थियों, अंग्रेजों के राज में आदिवासियों के साथ क्या हो रहा था। हाँ, बाद में चल के अंग्रेजों ने कुछ कानून भी बनाया जो आदिवासियों के हक में था, है ना, लेकिन शुरुआत में ऐसा नहीं था। आगे विद्यार्थियों, आदिवासियों का जीवन किस तरह बदल रहा था, इस अध्याय में ऐसे ही हम कुछ सवालों पर विचार करेंगे। आगे विद्यार्थियों, बिरसा किन समस्याओं को हल करना चाहते थे? माने बिरसा के मन में कौन ऐसी समस्याएं थी जिनको वो हल करना चाहते थे, है ना। तो इसको हम लोग देखते हैं। तो यहाँ हम लोग देख रहे हैं विद्यार्थियों कि बिरसा जो हैं उनके मन में तो काफ़ी कुछ था। वे चाहते थे कि आदिवासी समाज जो है वो अपने रीति रिवाजों रस्मों को माने और आगे चल कर के जो है उसमें जो भी सामाजिक बुराइयां हैं वो दूर हों और जिस रूप में वे प्रकृति के साथ जी रहे हैं उसी रूप में उनका विकास हो। तो ये सोच था बिरसा मुंडा जी का।
ठीक है, तो इस पहले VIDEO के माध्यम से विद्यार्थियों इतना ही। हम लोग और भी बहुत सारी चीज़ें इस चैप्टर के बारे में हम लोग पढ़ेंगे। इस चैप्टर में कई ऐसी चीज़ें हैं जो हमें देखना है, विशेष करके जो सामाजिक परिवर्तन का जो ताना बाना पिछले 200 साल के दौरान हुआ उसको भी हम लोग जानेंगे। और ख़ास करके ब्रिटिश काल में भारत की जो जनजातियां हैं, है ना, उन पर ब्रिटिश कानूनों का क्या प्रभाव पड़ा, ये सब भी हम लोग देखेंगे। और किस प्रकार से जो है अंग्रेज़ों ने, अंग्रेज़ों के विरुद्ध आदिवासियों का संघर्ष हुआ, ये भी हम लोग जानने का प्रयास करेंगे। तो ठीक है विद्यार्थियों, इस VIDEO को मैं यहीं पे समाप्त करता हूँ। और आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है विद्यार्थियों कि आप लोग झारखंड डीजी स्कूल ऐप अवश्य डाउनलोड कर लें ताकि आपको ऑनलाइन अध्ययन में सहूलियत हो। और एक चीज़ है विद्यार्थियों कि किसी भी VIDEO पर यदि आपको टिप्पणी करने की कोई इच्छा है या कोई VIDEO आपको विस्तार से चाहिए, उसमें आपको बातें नहीं समझ में आई, तो उस पर भी आप टिप्पणी कीजिएगा, जानकारी दीजिएगा। मैं सहर्ष प्रयास करूंगा कि आपके लिए कुछ और बेहतर VIDEO लेकर आऊं। तो ठीक है विद्यार्थियों, जय हिंद विद्यार्थियों, जोहार विद्यार्थियों।